मार्केट वैल्फेयर एसोसिएशन पिंजौर ने SDM कालका को मांगों संबंधी सौंपा ज्ञापन पत्र, विभागों के अधिकारियों से साझा मीटिंग की दरख्वास्त की। मार्किट वैल्फेयर एसोसिएशन पिंजौर ने निम्नलिखित कामों को लेकर आपके साथ हमारे कामों से संबंधित विभागों के अधिकारियों के साथ एक साझा मीटिंग करवाने का अनुरोध किया है। ऐसे ही एक मीटिंग मार्च 2022 में तत्कालीन उपायुक्त महोदय महावीर कौशिक के नेतृत्व में एसोसिएशन के साथ की गई थी और हमारी अधिकतर समस्याओं का तत्काल प्रभाव से समाधान भी करवाया गया था। मार्केट वेलफेयर एसोसिएशन पिंजौर के प्रधान मुकेश कंसल ने मंगलवार को बताया कि मुख्यमंत्री हरियाणा द्वारा उद्घाटित निर्माणाधीन सेब और फल मंडी को इसी सीजन यानी 2023-24 में शुरू करवाने बारे एक साझा मीटिंग मंडी बोर्ड के अधिकारियों ने उपायुक्त से उपरोक्त मंडी को शुरू करने बारे एक साल की समय सीमा की मांग की थी। तब उपायुक्त ने उन्हें अंतिम समय सीमा देते हुए एक साल के अंदर निर्माणाधीन सेब एवं फल मंडी का निर्माण खत्म करने की मंडी इस साल 2023-24 शुरू करने को कहा गया था। प्रधान मुकेश कंसल ने बताया कि कालका विधानसभा के पुलिस प्रशासन को हिमाचल से आने वाली गाड़ियों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से परेशान न करने बारे भी कहा गया था। पिंजौर और कालका बाजार सीआरपीएफ चौक से लेकर काली माता मंदिर तक लगभग पाँच छः किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है, लेकिन इतने बड़े क्षेत्र में ना तो एक भी सार्वजनिक शौचालय है, ना ही एक ही जगह कोई पीने के पानी की व्यवस्था है। शासन प्रशासन 2017 में ही जिलों को खुले में शौच मुक्त कर चुका है। उन्होंने कहा कि बाजार में कम से कम आठ सार्वजनिक शौचालयों का निर्माण और इसके साथ ही पीने के पानी की व्यवस्था करने बारे भी कहा गया है। डोर टू डोर यानी दुकान से दुकान कचरा उठाने की व्यवस्था भी बाजार में उपलब्ध करवाई जाए। इसके अलावा मार्केट वेलफेयर एसोसिएशन पिंजौर के प्रधान मुकेश कंसल ने समस्याओं संबंधी ज्ञापन पत्र SDM कालका को भी सौंपा है और इन्हीं डिपार्टमेंट के अधिकारियों से एक साझा मीटिंग करने की अपील भी की गई है।